जय माँ विंध्यवासिनी, हर हर महादेव। आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब परिवार फेसबुक पेज में। आज हम सभी जानेंगे कि तंत्र के क्षेत्र में मारण प्रयोग किस प्रकार से होता है, मारण प्रयोग आखिर करते कैसे हैं और कितने प्रकार का यह होता है। सर्वप्रथम यह जानिए कि जैसे किसी व्यक्ति को विष दे करके मारा जाता है, जैसे किसी व्यक्ति का किसी शस्त्र से आघात करके उसका वध कर दिया जाए, उसकी हत्या कर दी जाए, ठीक उसी प्रकार से कुछ ऐसे मंत्रों के संयोजन से किए जाने वाली क्रियाएं हैं जिनको करने मात्र से जो लक्षित व्यक्ति है, जिनके ऊपर लक्ष्य साध करके यह क्रिया की जा रही है, उसके भी मृत्यु हो जाती है। अब ये कैसे कार्य करते हैं, यह होते क्या है? सबसे पहली बात कि मारण प्रयोग यह जान करके रखिए कि कभी भी दो प्रकार के होते हैं। प्रथम मारण प्रयोग जो होता है, जैसे ही कोई सिद्ध व्यक्ति, जैसे ही कोई तांत्रिक या जैसे ही कोई मांत्रिक किसी विद्या को जब सिद्ध किया हुआ है, अपनी सिद्ध की हुई विद्या के द्वारा अपने किसी प्रयोग को प्रक्षेपित करता है, तो कुछ क्षणों के भीतर ही सामने वाले व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है, कारण कुछ भी बने। या फिर अगर कोई व्यक्ति ऐसी सिद्धियों को किया हुआ है, जैसे कि उत्तर प्रदेश बिहार के क्षेत्र में हम लोग बोलते हैं मिलान सिद्धि, मिलान की सिद्धि होती है, वह एक ऐसी ग्रामीण भगतवाल की प्रक्रिया है, उसमें जब किसी शक्ति को प्रक्षेपित की जाएगी तो वो शक्ति अपने लक्ष्य के पास जा करके उसके नाम को पुकारती है, और अगर सामने वाला लक्षित व्यक्ति अगर उसने जवाब दे दिया या सामने आ गया, समय कुछ भी हो, दिन हो, रात हो, दोपहर हो, शाम हो, वो व्यक्ति अगर जवाब दे दिया, सामने आ गया, तो देखने मात्र से उसकी मृत्यु हो जाएगी। इसे आप पुरी के शंकराचार्य जी महाराज हैं, उनके कुछ वीडियोज में आप सुनिएगा, वो बताएंगे कि उनके ऊपर मांत्रिक सर्पों से ये प्रयोग किए गए हैं। इसे ही मांत्रिक सर्प लगभग कहा जाता है। मिथिलांचल के क्षेत्र के में है, उधर भी इस प्रकार की चीज़ों का प्रयोग होता है। तो एक तो यह प्रयोग हो गया, यानी कि कृत्या की ऐसी सिद्धि कि अगर हमने लक्ष्य बना करके उसे चला दिया तो वो जा करके अपने लक्ष्य को भेदन कर लेती है। मुठकरणी प्रयोग, हाड़ी का प्रयोग, यह भी इसी का एक अंग है। हाटी हाड़ी के प्रयोग में किसी ऐसी शक्ति के द्वारा उसको हाड़ी को पहले चौकी को उठाना और फिर प्रक्षेपित करना, भेजना, वो जा करके अपने लक्षित व्यक्ति के ऊपर में उस हाड़ी के द्वारा उसकी मृत्यु संपादित कर दी जाती है। दूसरा जो विधि है, इसमें यह भी मारण का ही रूप है, लेकिन उसमें त्वरित मारण नहीं किया जाता है। उसमें लक्षित व्यक्ति के ऊपर में धीरे धीरे कुछ दिनों का प्रयोग किया जाता है, सात दिन, दस दिन, चालीस चालीस दिन, तीन तीन महीने तक का प्रयोग होता है। और वो प्रयोग इतना प्रबल और इतना अकाट्य होते जाता है, जितना ज़्यादा समय लगता है वो उतना अकाट्य होगा। लेकिन इसके द्वारा प्रमुखता से यह किया जाता है कि लक्षित व्यक्ति जो है, जिस व्यक्ति का लक्ष्य बनाया जा रहा है, उसके शरीर में कोई विशेष प्रकार के रोग उत्पन्न कर दिए जाते हैं, और वो रोग ऐसा होता है जिसका मेडिकल साइंस के द्वारा इलाज संभव नहीं होता।
सिम्टम्स रोग का दिखाया जाएगा, उस रोग के लिए दवा चलेगी, उस रोग के लिए जितना सारा चीज़ होगा, होना होगा होगा, लेकिन वो ठीक नहीं होगा। जितना उसका इलाज कराया जाए उतना वो बढ़ते जाए और फिर अंत में उसके कारण ही किसी प्रकार के विष शरीर में उत्पन्न हो जाएंगे या कुछ ऐसा घात शरीर में होगा जिसके कारण उसकी मृत्यु हो जाएगी। कहीं कहीं पे जब ये प्रयोग संपादित कर दिए जा रहे होते हैं, किए जा रहे होते हैं, तो जैसे ही प्रयोग आरंभ होंगे उसके लक्षण इधर रोगी में, जो लक्षित व्यक्ति उसके शरीर में उत्पन्न होने आरंभ हो जाएंगे और जिस दिन उस प्रयोग का अंतिम दिन होगा उस दिन उसकी मृत्यु हो जाएगी। कई बार ऐसी विधियां होती हैं तंत्र के क्षेत्र में कि किसी एक शक्ति को जागृत करके सिद्ध करके रख लिया जाता है और जब कभी भी मारण प्रयोग करना होता है तो सीधे किसी विशेष तिथि, नक्षत्र इत्यादि में लक्षित व्यक्ति के शरीर की किसी अवयव को ला करके उसे रख करके और उसके ऊपर उसका प्रयोग किया जाता है तो उसकी तत्काल मृत्यु भी हो जाती है। इसमें ना ही किसी प्रकार की ऊर्जा का प्रक्षेपण सीधे किया गया है, ना ही उसके ऊपर में किसी प्रकार के वैसे विशिष्ट प्रयोग किए गए, लेकिन उसके शरीर से स्पर्श किए हुए कोई चीज़, वस्त्र हो सकता है, चप्पल हो सकता है, शरीर का मैल हो सकता है, उसके बाल हो सकते हैं, नाखून हो सकते हैं, उनके द्वारा यह प्रयोग किया गया। और ये आप देखिए जो होलिका के समय में, होली के आसपास, दीपावली के एक आध दिन के आसपास ये सारी जो तो मृत्यु होती है ना, उसमें बहुत सारी अविचारिक मृत्यु होती है। वो समय होता है जिसमें इस प्रकार के प्रयोग बड़े अधिक फलीभूत होते हैं। तो ये मारण के प्रयोग हो गए कि किस प्रकार से जो है किया जाता है। एक विषय अब और देखते हैं। जैसे मान लेते हैं कि किसी के पास में सामने वाले व्यक्ति जिसका जिसका ऊपर मारण का प्रयोग करना है, उसके शरीर से संबंधित कोई विषय वस्तु नहीं है, लेकिन जो व्यक्ति मारण प्रयोग करने वाला है उसने सिद्धि प्राप्त की हुई है, कृत्य प्रयोग इत्यादि सिद्ध किए हुए हैं, उनके देवता जागृत हैं, किसी विशेष प्रकार के मंत्रों का उसने अनुष्ठान किया है, गुरु प्रदत्त विद्याएं इत्यादि उसके पास उपलब्ध है। तब किसी विशेष समय में, जैसे कि तारा चतुर्दशी अभी आने वाला है, उस समय चरम पे होता है, बंगाल के क्षेत्र में जाइए उस समय जितने मारण प्रयोग होने वाले होते हैं, बड़े से बड़े लोग जो होते हैं कि भाई व्यापारी हैं, बिजनेसमैन हैं, द्वेष है आपस में, उस समय सब प्रयोग वो लोग शमशान इत्यादि में करते हैं। ये जो प्रक्रिया होती है इसमें एक विशेष प्रकार के मंडल बनाए जाते हैं, ठीक है, और चिता भूमि में ही इसका प्रयोग अधिकाधिक किया जाता है, शमशान इत्यादि के क्षेत्र में ये प्रयोग किया जाता है। उस यंत्र में मध्य में जो व्यक्ति जिसके ऊपर प्रयोग किया जाना है उसके नाम का एक पुतला बनता है। पुतला में कुछ विशेष अवयव होते हैं, कुछ जड़ी बूटियां मिलाई जाती हैं, कुछ तामसिक पदार्थ होते हैं, जैसे कि कुत्ते का रक्त, बिल्ली का रक्त, कौवे का रक्त, चमगादड़ का रक्त, इस प्रकार की कुछ चीज़ें होती हैं। शमशान में आए हुए कोई व्यक्ति जिसकी जाति किसी प्रकार की हो, जैसे ब्राह्मण की जाति का अगर विनाश करना है, कोई जो व्यक्ति जिसके ऊपर लक्ष्य करना है ब्राह्मण का है, ब्राह्मण जाति का है, तो शमशान में कोई ऐसा व्यक्ति आया हो, उसका भी समय है कि इस समय में ही वह लाश आनी चाहिए, तब उसके शरीर के जो वैतालिक वस्त्र होंगे, पिशाच वस्त्र जिसे कहा जाता है, यानी कि जो अंतिम वस्त्र होते हैं वो लिया जाएगा, उसमें यह चीज़ होगी। अगर क्षत्रिय होंगे तो क्षत्रिय चाहिए होंगे, ऐसे करके। या किसी को रोग ही पीड़ा ही देना है तो सबसे क्षुद्र जाति का जो व्यक्ति मिले या उसके विषय में जानकारी हो, तब इस प्रकार की चीज़ें अब वहाँ से इकट्ठी की जाएगी। जो मटकी जिसमें कि घर से अग्नि प्रज्वलित करके लाई जाती है, बिना फोड़े हुए ही वह हांडी मिल जाए, वो ले ली जाती है। उसके पश्चात उस यंत्र के मध्य में इन सभी सामग्रियों का मिश्रण, प्रयोग इत्यादि करने के लिए एक पुतला बनाया जाता है, उसका निर्माण होता है और उसमें जो है प्राण प्रतिष्ठा की जाती है। प्राण प्रतिष्ठा के लिए ऐसा कुछ नहीं है कि जिन वैदिक मंत्रों से हम लोग किसी मूर्ति में आ, किसी विग्रह में, प्रतिमा में प्रतिष्ठा करते हैं, वैसी कोई विधि हो। तंत्रोक्त विधियाँ होती हैं। बस उसमें उस व्यक्ति का नाम, गोत्र इत्यादि पता हो जिसके विषय में यह प्रयोग किया जा रहा है। और यह करने के पश्चात उनके शरीर में जब वो पूरी प्रतिष्ठा विधि कंप्लीट हो जाएगी, तब फिर उस यंत्र के विभिन्न हिस्से में इनके जो संबंधित विद्याएं होती हैं उनकी शक्तियों को जागृत किया जाता है। ऐसे छः हिस्सा माना गया है, होते दस हैं, प्रमुखता लोग छः वाले ही प्रयोग करते हैं। तो जब वह जागृत हो जाती हैं उसके पश्चात इनके शरीर के ऊपर में घात आरंभ होता है। अब सामान्यतः आप जैसे फिल्म में आ, कुछ सीरियल्स में या कथा कहानियों में सुनते हैं कि पिन जो है चुभाया गया किसी विशेष हिस्से में और सामने वाला व्यक्ति तत्काल दिखाता है उसमें मृत्यु को प्राप्त हो गया। लगभग इसी से मिलती जुलती क्रियाएं होती हैं, लेकिन इसमें जो शस्त्राघात किया जा रहा है यानी कि वस्त्र के समान है, जो एक एक पिन है वो पिन ऐसा ही नहीं होता है। उसको कई कई दिनों तक किसी विशेष पशु के रक्त में या किसी वैसे निकृष्ट स्थान में रख करके वैतालिक मंत्रों के द्वारा, पैशाचिक मंत्रों के द्वारा उसे जागृत किया गया रहता है। और जागृत यानी कि अभिमंत्रित किया गया है, उसी को जब इस अभिमंत्रित यंत्र के मध्य उपस्थित उस पुतले पर गाड़ा जाएगा तो जो व्यक्ति लक्षित किया गया है, जिसकी वहाँ प्रतिष्ठा की गई है, उसकी असामान्य परिस्थितियों में मृत्यु हो जाती है। ये चीज़ होता है मारण के विभिन्न प्रकार के प्रयोग। यह विषय आप सभी के समक्ष रखने का सिर्फ यह तात्पर्य था कि कुछ सीमा तक आप लोगों को यह जानकारी हो कि मारण प्रयोग इत्यादि कैसे किए जाते हैं। हमारा कोई भी ऐसा उद्देश्य नहीं है कि आप इस प्रकार की प्रक्रियाओं को करें, ना ही हम आपको प्रोत्साहित कर रहे हैं, ना ही कुछ ऐसा विषय है। अतः आप लोग यह सुनने के पश्चात किसी इस प्रकार की किसी चीज़ का प्रयोग उसमें हम करते हैं, उससे किसी को हानि या लाभ होती है, इसके जिम्मेदार आप खुद होंगे। इस चैनल का या इस चैनल में बताए जा रहे हैं बातों को जो बता रहे हैं उनका कोई लेना देना नहीं है। आप सभी के मध्य यह जानकारी मात्र रखना था एज ए इन्फॉर्मेशन। आगे हम सभी वीडियोज़ में यह भी जानेंगे कि जब किसी के ऊपर मारण प्रयोग हो जाता है, होने के पश्चात उसके क्या-क्या लक्षण यहाँ प्रकट होने शुरू हो जाते हैं और उन लक्षणों को ध्यान में रख करके किस प्रकार से हम उस प्रयोग को विफल कर सकते हैं, रक्षा कर सकते हैं अपने स्वजन की, अपने प्रियजन की। तो साथ बने रहें। जय मां विंध्यवासिनी, हर हर महादेव।